प्रश्न, क्वाशियोरकर रोग शरीर में की गंभीर कमी के कारण होता है। आपका ऑप्शन है ए प्रोटीन, बी लोहा, सी कैल्शियम, डी विटामिन के। आपका सही उत्तर है प्रोटीन। प्रश्न, कीड़ों में गैस विनिमय के लिए वायु नलिकाओं का नेटवर्क क्या है? आपका ऑप्शन है A gills, B diaphragm, C trachea, D spiracles. आपका सही उत्तर है ट्रेकिया। प्रश्न, निम्न में से कौन अस्थि मज्जा द्वारा निर्मित एक प्रकार की रक्त कोशिका नहीं है? आपका ऑप्शन है ए प्लेटलेट्स, बी श्वेत रक्त कोशिकाएं, सी लाल रक्त कणिकाएं, डी ऑस्टियोक्लास्ट। आपका सही उत्तर है ऑस्टियोक्लास्ट। प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़ा दंत ऊतक है? आपका ऑप्शन है ए इनेमल, बी दंतवल्क, सी रूट, डी डेंटिन। आपका सही उत्तर है डेंटिन। प्रश्न, ऐसी परिघटना जिसमें रोटिफर, मधुमक्खियां, कुछ छिपकलियां और पक्षी जैसे कुछ जीवों में युग्मक निषेचन के बिना नए जीव सृजित करने के लिए विकसित होता है, उसे कहते हैं। आपका ऑप्शन है ए मुकुलन, बी असंगजनन, सी अनिषेकजनन, डी विखंडन। आपका सही उत्तर है अनिषेकजनन। प्रश्न में ग्लाइकोजन, पॉली बी हाइड्रोक्सीब्यूटाइरेट कणिकाएं, सल्फर कणिकाएं और गैस पुटिका शामिल है। आपका ऑप्शन है A flagella, B cytoplasma, C plasma झिल्ली, डी मेसोसोम। आपका सही उत्तर है साइटोप्लाज्मा। प्रश्न, कवक का अध्ययन है। आपका ऑप्शन है ए माइकोलॉजी, बी विषाणु विज्ञान, सी प्राजीविकी, डी परजीवी विज्ञान। आपका सही उत्तर है माइकोलॉजी। प्रश्न, एक पुष्प में स्त्रीकेसर का शीर्ष भाग जो चिपचिपा होता है है। आपका ऑप्शन है ए अंडाशय, बी वर्तिका, सी वर्तिकाग्र, डी परागकोश। आपका सही उत्तर है वर्तिकाग्र। प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एक पत्ती का भाग है? आपका ऑप्शन है ए पर्णवृंत, बी पुकेसर, सी वृंत, डी जायांग। आपका सही उत्तर है वृंत। प्रश्न, एक एकल कोशिका की एक उर्वर वयस्क जीव पैदा करने की क्षमता है। आपका ऑप्शन है A cloning, B pluripotency, C totipotency, D उत्परिवर्तन। आपका सही उत्तर है टोटिपोटेंसी।